मान लीजिए कि आप किसी restaurant से दो अलग अलग डिशेस ऑर्डर करने की बजाय गलती से दोनों ही जगह से सेम डिश ऑर्डर कर देते हैं। इसके बाद ना तो आपको खाने में वैरायटी का जायका मिलता है, अनावश्यक ऑर्डर के कारण जेब पर भी असर पड़ जाता है। कुछ इसी तरह का एक्सपीरियंस म्यूचुअल फंड में portfolio diversification के समय हमारे साथ हो जाता है, जब हम अलग अलग म्यूचुअल फंड स्कीम के माध्यम से सेम stocks में निवेश कर बैठते हैं। इसे पोर्टफोलियो में overlapping कहा जाता है। डिश से जुड़ी गलती तो एक बार बियर की जा सकती है, लेकिन म्यूचुअल Fund Selection में अगर गलती हो जाए तो उसका खमियाजा लंबे समय तक भुगतना पड़ता है। ये overlapping की मिस्टेक आपसे ना हो, इसे कैसे अवॉइड किया जाए, इस वीडियो में हम आपको इसी बारे में जानकारी देंगे। नमस्कार, मैं हूं मनीष तनेजा और आप देख रहे हैं ZFunds। ZFunds जहां अब आप देख सकते हैं अपना एक्सटर्नल पोर्टफोलियो। जी हां, कहीं से भी कभी भी की हो आपने म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स, उन सारी इन्वेस्टमेंट्स को आप देख सकते हैं एक ही ऐप पे। इस ऐप का नाम है ZFunds app. तो आज ही ZFunds app download करें, बात करें अपने जेड फंड एक्सपर्ट से, जानें ZFunds के एक्सटर्नल पोर्टफोलियो फीचर के बारे में। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि mutual funds में overlapping होती क्या है। जब आप किसी सेम कैटेगरी के एक से अधिक म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो ऐसी सिचुएशन में ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि फंड मैनेजर्स के द्वारा सेम सेट ऑफ stocks में इन्वेस्टमेंट की जा रही है। जैसे अगर कोई लार्ज कैप फंड है तो उसमें सेबी की मैंडेट के हिसाब से टोटल एसेट्स का अस्सी परसेंट फंड मैनेजर्स को लार्ज कैप stocks में ही इन्वेस्ट करना होता है। मार्केट की टॉप हंड्रेड कंपनीज में से अस्सी परसेंट लार्ज कैप stocks में एलोकेशन की अनिवार्यता के कारण आपके पोर्टफोलियो में overlapping की समस्या जरूर सामने आएगी। अगर आप किसी सेम ए एम सी की दो अलग अलग कैटेगरी जैसे लार्ज कैप और फ्लेक्सी कैप स्कीम को अपने पोर्टफोलियो में शामिल करेंगे तब भी कम से कम पच्चीस परसेंट पोर्टफोलियो overlapping की संभावना है। फ्लेक्सी कैप फंड्स में फंड मैनेजर्स द्वारा कुछ परसेंटेज लार्ज कैप में एलोकेट करने की वजह से ऐसी सिचुएशन देखने को मिल सकती है। हर स्कीम के फंड मैनेजर्स की अपनी अपनी एक अलग इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी, स्टाइल और अप्रोच होती है। इस कारण से भी आपको overlapping की समस्या देखने को मिलती है। आइए अब गौर करते हैं overlapping के पीछे के कारणों पर। overlapping का सबसे बड़ा कारण है सेम कैटेगरी की म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्टमेंट। जब आप इक्विटी portfolio diversification के लिए सेम कैटेगरी की एक से अधिक फंड की स्कीम को चुन लेते हैं तो ऐसी सिचुएशन में पोर्टफोलियो में overlapping के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आप दो ऐसी स्कीम्स का चुनाव करते हैं जिसमें सेम स्टॉक सेम वेटेज के साथ पाए जाते हैं तो overlapping होना लाजमी है। एक ही म्यूचुअल फंड हाउस की एक से अधिक स्कीम में इन्वेस्टमेंट, यानी अगर आप किसी एक ही म्यूचुअल फंड हाउस के लार्ज और फ्लेक्सी कैप स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो overlapping होने की संभावना बढ़ जाती है। overlapping का दूसरा कारण है एक से अधिक स्कीम का सेम फंड मैनेजर द्वारा मैनेजमेंट। अगर कोई फंड मैनेजर एक से अधिक स्कीम को मैनेज कर रहा है तो overlapping के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि फंड मैनेजर्स इस सिचुएशन में ज्यादा से ज्यादा स्कीमों में सेम stocks को इंक्लूड करने की कोशिश करते हैं, जिससे उन्हें ट्रैक करने की समस्या नहीं होती।
Overlapping का नेक्स्ट रीजन है इंडेक्स फंड में इन्वेस्टमेंट। यदि आप सेम कैटेगरी या थीम में एक से अधिक इंडेक्स फंड को अपने portfolio में शामिल करते हैं तब भी overlapping के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि इंडेक्स फंड्स पैसिव फंड्स होने के कारण अपने बेंचमार्क को कॉपी करते हैं। आइए अब जान लेते हैं overlapping को अवॉइड कैसे करें। सबसे पहले सेम कैटेगरी या सेम एसेट क्लास की एक से अधिक स्कीम को अपने portfolio में शामिल ना करें। यदि आप अपने portfolio में कॉमन stocks वाली स्कीम्स को शामिल करते हैं तो ऐसी सिचुएशन में आप overlapping का शिकार हो जाते हैं। एडवाइजेबल ये है कि आप अलग अलग कैटेगरी की म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करें। दूसरा, एक ही फंड हाउस और एक ही फंड मैनेजर द्वारा मैनेज की जाने वाली स्कीम्स में इन्वेस्ट ना करें। एक ही म्यूचुअल फंड की एक से अधिक स्कीम में fund manager same investment strategy और अप्रोच फॉलो करते हैं, इससे portfolio में overlapping के चांसेस बढ़ जाते हैं। तीसरा, आपको अपने portfolio को अलग अलग एसेट क्लासेस में डाइवर्सिफाई करना चाहिए। फंड diversification के लिए आप इक्विटी, डेट, गोल्ड और रियल एस्टेट से जुड़े फंड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब एसेट क्लास ही अलग होगी तो overlapping के चांसेस ही नहीं होंगे। और जब आप इक्विटी portfolio में overlapping को अवॉइड करना चाहें तो small cap, mid cap, large cap और थीमेटिक mutual funds की कैटेगरीज में इन्वेस्ट करें। ये diversification ना सिर्फ आपका रिस्क कम करती है बल्कि overlapping के चांसेस को भी कम करती है। diversification का एक फायदा और है। इतिहास बताता है कि जब शेयर मार्केट में गिरावट आती है उस समय सोने का भाव बढ़ने लगता है। तो यदि आप portfolio में overlapping अवॉइड करने के साथ साथ एसेट क्लासेस में भी diversification करते हैं, कुछ पैसा इक्विटी में, कुछ पैसा डेट में और कुछ पैसा गोल्ड में लगाते हैं, तो आप इक्विटी के रिस्क से अपने portfolio को सेफगार्ड करते हैं। diversification का एक बेनिफिट ये भी है कि जब शेयर बाजार में तेजी से गिरावट आती है आपका portfolio उस तेजी से नहीं गिरता, क्योंकि आपका सारा पैसा शेयर बाजार में इन्वेस्टेड नहीं है। और जब बाजार तेजी से ऊपर जाता है तो आपका portfolio भी तेजी से ऊपर नहीं जाता, क्योंकि आपका सारा पैसा शेयर बाजार में नहीं है। यानी diversification आपके portfolio में वॉलेटिलिटी कम करता है। कैसे डिफाइन किया जाए portfolio overlapping को? यदि आपके portfolio में साठ से पैंसठ परसेंट स्टॉक कॉमन है तो portfolio में ज़्यादा overlapping है। यदि आपके म्यूचुअल फंड portfolio में पैंतीस से चालीस परसेंट की कॉमन stocks हैं तो आपका portfolio कम ओवरलैप्ड है। किस तरह से बने portfolio, कैसे अवॉइड की जाए portfolio overlapping, कौन सी म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं आपके लिए सही, इस सारी जानकारी के लिए आज ही ZFunds App download करें और बात करें अपने जेड फंड एक्सपर्ट से। ZFunds, जहां है आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.